1961 में उन्होंने tata स्टील में पहली जॉब की थी। यहाँ उनका काम ब्लास्ट फर्नेस और शोवल लाइमस्टोन को संभालना था। रतन टाटा को उन्नीस सौ इक्यानवे में tata ग्रुप के चेयरमैन बन गए थे। उनके नेतृत्व में tata ग्रुप ने अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर पहचान बनाई। ये सब उनकी कमाल की लीडरशिप और बिजनेस स्किल्स का ही नतीजा था। उन्होंने tata ग्रुप में कई बड़ी कंपनियों का विलय करवाया, जैसे लैंड रोवर, जैगुआर को tata मोटर्स में, टेटले को tata टी, कोरस को tata स्टील में। इसकी बदौलत ही tata ग्रुप ने अभूतपूर्व समृद्धि हासिल की। रतन टाटा एक पायलट भी हैं। वो फाइटर जेट की भी सवारी कर चुके हैं। उन्होंने 2007 में एयरफोर्स के ए सिक्सटीन फाइटर जेट में उड़ान भरी थी। रतन टाटा ने साल 2010 में हार्वर्ड बिजनेस स्कूल को 5 करोड़ रुपए का दान दिया था। यहाँ पर उनके नाम से एक हॉल भी मौजूद है जिसका नाम tata हॉल है। रतन टाटा बुक लवर हैं। उन्हें लोगों की सक्सेस स्टोरीज पढ़ना बहुत पसंद है। वे कहते हैं कि रिटायरमेंट के बाद अब वे अपने इस शौक को समय दे पा रहे हैं। रतन टाटा को 2000 में पद्म भूषण और 2008 में पद्म विभूषण से सम्मानित किया गया। रतन टाटा ने अमेरिका में university of Cornell structural engineering का अध्ययन किया।